Johar Hazaribagh. आज हज़ारीबाग़ पुलिस ने पूरे साल का ब्यौरा दिया, पूरे साल में जो भी काम किया है, जो भी उपलब्धि हुई है हज़ारीबाग़ पुलिस की, उसने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हज़ारीबाग़ के SP मनोज रतन चोथे सहित हज़ारीबाग़ के सभी डीएसपी थे, सभी डीएसपी मौजूद थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो सारी जानकारियां दी जो एक साल में हज़ारीबाग़ पुलिस ने किया है। क्राइम से रिलेटेड, एनडीपीएस एक्ट से रिलेटेड, नक्सल प्रभावित क्षेत्र में जो काम किए हैं उससे रिलेटेड, अफीम और गांजे की जो तस्करी हुई है उसको पकड़े जाने से रिलेटेड और बहुत सारी जानकारी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है।
वर्ष 2022 हज़ारीबाग पुलिस की जहाँ तक हम बात करें, काफ़ी सफलतापूर्वक हम लोगों ने इस वर्ष को संपन्न कराया है।
आज सुन आज सुनिए हज़ारीबाग़ के SP मनोज रतन चोथे जी को क्या कह रहे हैं वो और क्या उपलब्धि हुई है हज़ारीबाग़ पुलिस की इस पूरे साल में।
जहाँ तक बरामदगी की या अलग अलग उपलब्धियों की बात करें तो जो एनडीपीएस आइटम होते हैं, चाहे वो अफीम हो, गांजा हो, उसमें काफ़ी रिकवरी और अरेस्टिंग हम लोगों ने की थी। कुल 30 कांड हम लोगों ने दर्ज किए, जिसमें 43 लोगों को गिरफ्तार करके जेल भेजा गया था। करीब साढ़े तीन सौ किलो के आसपास में गांजा विगत एक वर्ष में हम लोगों ने रिकवर किया। साढ़े नौ किलो के आसपास अफीम, जिसकी मार्केट वैल्यू एक करोड़ से भी अधिक होगी, उसको हम लोगों ने पिछले एक वर्ष में रिकवर किया है। जहाँ तक अवैध शराब की बात है, कुल सत्ताईस मामले इसमें दर्ज हुए, जिसमें तेईस व्यक्तियों को हम लोगों ने गिरफ्तार करके जेल भेजा। नौ हज़ार क्विंटल जावा महुआ को हम लोगों ने नष्ट किया है और करीब करीब 400 लीटर जो अवैध शराब है, महुआ शराब, उसको हम लोगों ने विनष्ट किया है। साथ ही अगर देसी और विदेशी शराब की बोतलों की बात करें तो करीब करीब अठारह हज़ार बॉटल्स हम लोगों ने पिछले एक वर्ष में रिकवर की थी, जिसको हम लोगों ने केस के निष्पादन के पश्चात डिस्ट्रॉय डिस्ट्रॉय करने का काम किया है। जहाँ तक अवैध कोयला की बात करें तो कुल 135 केसेस पिछले एक वर्ष में हम लोगों ने रजिस्टर किए हैं, जो कि मुझे लगता है अब तक के हाईएस्ट नंबर ऑफ केसेस है। एक सौ उनचालीस लोगों की इन कांडों में गिरफ्तारी हुई है और करीब 2500 टन के आसपास में कोयला हम लोगों ने बरामद किया है। इसमें सैंतालीस ट्रक, पाँच हाईवा, तैंतीस ट्रैक्टर, छत्तीस पिकअप और कई सारे छोटे व्हीकल्स शामिल है। बालू और पत्थर की अगर बात करें तो कुल साठ एफआईआर हम लोगों ने दर्ज किए, जिसमें छिहत्तर लोगों को हम लोगों ने जेल भेजा है। पशु तस्करी का एक बड़ा समस्या चूँकि जीटी रोड और एनएच थर्टी थ्री की वजह से इस ज़िले में रहता है, इसमें भी हम लोगों ने लगातार कार्रवाई करते हुए 40 केसेस को रजिस्टर किया है और उनचास लोगों को अब तक हम लोगों ने जेल भेज दिया है। इसमें साढ़े चार सौ के आसपास मवेशियों को रिकवर करके हम लोगों ने जुमानामा पर संबंधित गौशालाओं को दे दिया था। इसमें करीब 10 कंटेनर्स और ट्रक हम लोगों ने पकड़े हैं और 23 गाड़ियों को, पिकअप गाड़ियों को रिकवर हम लोगों ने किया था।
अगर हम लोग नक्सल केसेस की बात करें तो पिछले वर्ष में नक्सल कांडों में काफ़ी कमी आई है। एक अच्छी बात हज़ारीबाग ज़िले के लिए है कि नक्सल एक्टिविटी लगभग अब ना की ओर बढ़ रही है। केवल 19 कांड नक्सल से संबंधित हज़ारीबाग ज़िले में पूरे एक वर्ष में रजिस्टर हुए, जिसमें हम लोगों ने 31 लोगों को गिरफ्तार करके जेल भेजा है, जिसमें टीपीसी के 13 लोग, माओवादी के एक व्यक्ति, जेजेएमपी के आठ व्यक्ति और गैंगस्टर्स जो अलग अलग संगठित अपराध गिरोह से जुड़े हुए लोग हैं, उनको नौ व्यक्तियों को हम लोगों ने जेल भेजा है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो गिरफ्तारी थी, जो मुंबई से हम लोगों ने की थी, कारू यादव जो पंद्रह लाख का इनामी था, उसको हम लोगों ने गिरफ्तार किया है और उसके गिरफ्तारी के पश्चात हज़ारीबाग में लगभग नक्सलियों का समूल उच्चाटन मुझे लगता है हो गया है, उनका खात्मा हो गया है। अगर रिकवरी की बात करें नक्सलियों से तो हम लोगों ने पुलिस से लूटे हुए कई सारे INSAS rifle, three not three rifles, कई सारे पिस्टल्स और कई जिंदा गोली करीब 500 के आसपास नक्सलियों से रिकवर किए थे। अगर कुल गिरफ्तारियों की अगर हम बात करें, पिछले एक वर्ष में हज़ारीबाग़ पुलिस द्वारा करीब 1801 लोगों को गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है। तो आप डेली एवरेज अगर निकालते हैं तो प्रतिदिन ढाई से तीन व्यक्तियों को हम लोगों ने गिरफ्तार करके भेजा है। जहाँ तक नक्सल आईडी बरामदगी की बात है, विष्णुगढ़ से हम लोगों ने करीब चार आईडीज़ पंद्रह पंद्रह किलो के रिकवर किए थे और आंगो थाना क्षेत्र से भी हम लोगों ने दो आईडीज़ बीस बीस किलो के रिकवर किए थे। एक माओवादी को सरेंडर करवाने में भी हम लोगों ने सफलता अर्जित की थी। अनिल भुइया को हम लोगों ने सरेंडर कराया और उनके निशानदेही पर भी कई सारे रिकवरीज हम लोगों ने की थी। जहाँ तक कुल कांडों की बात करें, चार हज़ार तीन सौ तिरानवे कांड 25 दिसंबर 2022 तक हज़ारीबाग ज़िले में अंकित किए गए हैं। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 कांड और आगे बढ़ेंगे इस कमिंग वीक में। एक नया अभियान हम लोगों ने शुरू किया था, जिसमें जिन लोगों के मोबाइल गुम हो जाते हैं, मिलते नहीं हैं, उनका विशेष रूप से एक ड्राइव चला करके हम लोगों ने उनको मोबाइल वापस देने के लिए एक अभियान छेड़ा था, जिसके तहत करीब 110 मोबाइल हम लोगों ने उनके धारकों को वापस दिलवाए हैं, जिसकी कीमत 20 लाख रुपए से अधिक है। जहाँ तक कन्विक्शन की बात करें, हज़ारीबाग़ पुलिस द्वारा सशक्त रूप से प्रोसिक्यूशन करते हुए कुल 46 कांडों में 77 व्यक्तियों को कन्विक्शन सिक्योर करने में सफलता हासिल की है, जिसमें 16 व्यक्तियों को हम लोगों ने आजीवन कारावास सिक्योर करने में सफलता अर्जित की थी। वही 20 साल, 15 साल, 12 साल और 10 साल से अधिक सज़ा दिलवाने में एक एक व्यक्तियों को हम लोग सफलता अर्जित किए थे।
मुझे लगता है कि वर्ष 2022 हज़ारीबाग पुलिस के लिए काफ़ी उपलब्धि भरा रहा है। मेरी जो पूरी टीम है, जिसमें पुलिस उपाधीक्षक, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, आंचल निरीक्षक, थाना प्रभारी, हमारे जितने पदाधिकारी है, सब इंस्पेक्टर्स, एएसआईज, अंतिम हमारा जो काम करता है हवलदार सिपाही से लेके जो चौकीदार तक का आदमी है, उन सबका इस उपलब्धि में महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन है। साथ ही हमारे विभिन्न प्रकार के सेल्स कार्यरत है, जिसमें टेक्निकल सेल है, नक्सल सेल है, साइबर सेल है, वीआईपी सेल है, इनका भी इस उपलब्धि में महत्वपूर्ण योगदान है। साथ ही हमारे जितने भी मीडिया के भाई हैं, उनका भी मुझे लगातार सहयोग मिला है। मैं इसके लिए आप सभी का धन्यवाद देता हूँ। और हम लोगों ने कई सारे वीआईपी प्रोग्राम पिछले एक वर्ष में आयोजित कराए, जो बिना किसी व्यवधान के बहुत अच्छे ढंग से यहाँ से संपन्न कराने में हम लोगों ने सफलता अर्जित की थी। तो ओवरऑल अगर देखेंगे 2022 हज़ारीबाग पुलिस के लिए एक बेहतरीन वर्ष रहा है और हम आने वाले वर्ष 2023 में यही उम्मीद करेंगे हमारे सभी पदाधिकारियों से, हमारी पूरी टीम से, कि जो अचीवमेंट हम लोगों ने 2022 ने पाई है, उससे भी बढ़ चढ़कर 2023 में हम लोग काम करें, ताकि और आने वाले दिनों में लोगों को हम लोग सहूलियत प्रदान कर सकें।